हेलो बीड़ू लोग, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया हो गए और एकदम बढ़िया होना भी चाहिए। तो थ्री एन फैमिली में तुम सभी लोगों का वेलकम है। जिन लोगों ने भी चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तुम लोग नाजायज लोग हो बे। तुम लोग थ्री एन फैमिली के मेंबर वेम्बर नहीं हो, तुम मुफ्त की रोटियां तोड़ रहे हो। तो चैनल को सब्सक्राइब करो और थ्री एन फैमिली के मेंबर बन जाओ यार, बन जाओ। दुनिया की सबसे अच्छी फैमिली है थ्री एन फैमिली। ज़्यादा तो नहीं बोल दिया ना? अब बोल दिया है तो देख लेंगे। खैर चलो, लाइक से सब्सक्राइब मार दो, लाइक कर देना, कमेंट तुम लोग के जिम्मे छोड़ता हूँ मैं। और आ जाते हैं हम लोग सीधा वीडियो पे। जो पिछला एपिसोड था, क्या क्या था भाई पिछले एपिसोड में? अच्छा हाँ हाँ, जो पिछला एपिसोड था काफ़ी शानदार होता है, जो कि हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जो यान की फाइट स्टार्ट हो चुकी होती है उस चमन चूतिया स्पिरिट के साथ। एंग्री स्पिरिट अलग ही लेवल पर थी भाई, भंड थी वो, ना सुन रही होती है ना सुना रही होती है। जॉन हजार बार बोल चुका होता है कि आखिरी क्लेन मेंबर है, उसे मत मारो, लेकिन सोल कहती है ऐसा हो ही नहीं सकता। जिसके बाद छानबीन के बाद उसे पता चलता है कि बात तो सही है, ये आखिरी वाला बंदा था। जो देखकर वो कहता है ये हालत कैसे हुई, जिस भी दुश्मन क्लेन ने ऐसा किया उसे मैं मार दूंगा, तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, और इसके लिए मुझे अब तुम्हारी बॉडी चाहिए। ये जो यान की बॉडी पे ही कब्जा करने की सोच रहा होता है। जो ये बंदे होते हैं इन्हें देखकर जोयान का भी अब माथा पच्ची हो चुका था। जोयान तुरंत कहता है चलो आ जाओ फिर, एक एक करके नहीं दोनों एक साथ आओ। और ये दोनों एक साथ आते भी और जोयान से मुक्का लात खाकर साइड में हो जाते हैं। जुगुयान को तो जोयान बहुत बुरी तरीके से मारता है और जोयान के हाथ का लाफा खाकर बंदे की बत्ती सी हिल गई थी, क्योंकि उसकी फॉर्मेशन जोयान पे काम नहीं कर रही थी। गॉड डॉग आई जो होता है वो तुरंत ही कहता है ओए चूजे, तेरी जैसी जो फॉर्मेशन है ना मैं अपने बचपन में बनाया करता था, मेरे लौंडे भी तुझसे अच्छी फॉर्मेशन बनाते हैं। डॉग आई अलग लेवल की बेइज्जती करता है उस बंदे की, जो कि तुम लोगों ने सुन ली होगी। देन हम लोगों ने ये भी देखा होता है कि ये जो बंदा था स्पिरिट सोल, वो नाराज होकर आखिरकार ट्रू थंडर को बुला लेता है, जो कि एक्सट्रीम थंडर होती है। आते ही एक्सट्रीम थंडर यहाँ पे मचा देती है बमंडल, लेकिन जोआन का घंटा नहीं उखाड़ पाती है ये कुछ भी। जोआन के पास दोनों थंडर का प्रोटेक्शन होता है, फिर ओरिजिन ब्लड का प्रोटेक्शन होता है, फिर ब्लैक गॉड आर्मर का प्रोटेक्शन होता है। जोआन था अमर, क्योंकि था राइटिंग राइटर का आशीर्वाद। लेकिन यहाँ पे पंगा ये हो जाता है कि चांग यू हुआ की बॉडी खत्म हो रही होती है, जो देखकर जॉन को जल्द से जल्द इस पपेट को यानी कि स्टैचू को डिस्ट्रॉय करना था, जिसके लिए जॉन बढ़ चुका होता है। एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो आओ देखते हैं कि क्या जॉन वास्तव में उस स्टैचू को डिस्ट्रॉय कर पाएगा या नहीं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में जॉन देखता है कि जो गुआन उसकी तरफ ही दौड़ रहा होता है, यहाँ तक कि उसके चारों तरफ उसकी फॉर्मेशन पावर लिपटी हुई होती है, और वो तुरंत ही कहता है मेरे मास्टर को छूने के बारे में सोचना भी मत। जो गुआन का फिस्ट जो यान की तरफ बढ़ता है, जो देखकर जॉन भी एक नॉर्मल सा फिस्ट उसकी तरफ बढ़ा देता है और तुरंत ही फ्लेम और थंडर का सी जो गुआन की बॉडी से टकराने लगता है, जिसके बाद जॉन तुरंत ही अपने फीट शैडो को उस स्टैचू की तरफ मार देता है। दूसरे जो गुआन को अपनी बॉडी को स्टेबल करने का मौका नहीं मिलता और वो तुरंत ही इस फीट अटैक को रोकने के लिए आ जाता है।
इस टाइम पे ये देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ चुकी होती हैं कि जू गुआन का जो कैरेक्टर वास्तव में काफी कमिटेड है और उसे इस बार उसने शायद एक बार एक्सट्रीम थंडर के मास्टर को फॉलो किया था, भले ही उसकी बॉडी डिस्ट्रॉय हो गई हो और उसकी सोल केवल बची हुई सोल हो। जू गुआन अनगिनत सालों से इसे प्रोटेक्ट कर रहा है और रिस्ट्रिक्टेड फॉर्मेशन का यूज करके आसपास के हर एक चीज को सेव करके रखे हुए है। साथ ही ऐसा लग रहा था जू गुआन की जो फॉर्मेशन को क्रिएट करने की टेक्निक है या पागलपन बिल्कुल लैंग टियान के पिल रिफाइनिंग के जुनून जैसा ही है। जॉन तुरंत कहता है अब ये वो मास्टर नहीं जिसे आप जानते हैं, आपके पास स्ट्रेंथ है, अगर आप बदलना चाहते हैं तो आप बदल सकते हैं। मैं आपको डॉग आई से एक या दो चीज़ें सिखाने के लिए कह सकता हूँ और फिर आप सेनेक्सी के लिए भी लड़ सकते हैं। जॉन जू गुआन की तरफ देख रहा होता है, जिस समय फिर से पीछे की तरफ देख रहा होता है, उसके मुंह से ब्लड निकल रहा होता है और बॉडी पर लगे वो फॉर्मेशन धीरे धीरे वीक होते जा रहे होते हैं। हालांकि जू गुआन अभी भी एक इमॉर्टल था और उसके पास केवल सेकंड स्टेप एम्परर मॉर्टल की पावर थी। जॉन के अटैकों का सामना कर पाना उसके बस की बात नहीं होती। वो केवल इसलिए था क्योंकि यहाँ पे अनगिनत फॉर्मेशन थी जिसे उसने हजारों सालों से बनाया था, इसीलिए वो जान के कुछ अटैकों को रोक पा रहा होता है। हालांकि जो यान को फॉर्मेशन के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी, लेकिन जू गुआन की कमिटमेंट को देखकर वो इसे तोड़ने का रास्ता खोज सकता था। लेकिन अगर इनके दोनों के अचीवमेंट की बात की जाए तो जू गुआन आसमान और जॉन जमीन में था फॉर्मेशन को लेकर। आखिरकार ये उसके हजारों सालों का एफर्ट था। जॉन के बोलने के बाद जॉन की स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैल जाती है। साथ ही जॉन ने जो कहा था जू गुआन ने भी उसे महसूस किया था, इसीलिए उसकी बॉडी अचानक ही हिलने लगती है। तभी अचानक एक आवाज आती है, गार्बेज, जू गुआन तुम क्या कर रहे हो, जल्दी से उसके अटैक को रोको। उसी टाइम पे चांगुआंग गहराई से श्राप देता है और गुस्से में जू गुआन के ऊपर चिल्लाने लगता है। उसकी आंखों में नफरत को साफ देखा जा सकता था, जो देखकर जू गुआन की आंखें भी अचानक ही निराश हो चुकी होती है और वो रुक गया होता है और तुरंत ही कहता है, निश्चित तौर पर अब आप मेरे मास्टर नहीं हैं, क्योंकि जब से मैंने मेरे मास्टर को फॉलो किया उसने कभी भी मेरा अपमान नहीं किया। जब से आपकी मेन बॉडी डिस्ट्रॉय हुई है तभी से आपकी डेथ हो चुकी है। जू गुआन का चेहरा लाल हो चुका होता है कि उसका मास्टर पहले ही मर चुका है और ये बस इतना था कि जू गुआन इस बात पर विश्वास नहीं करता। साथ ही वो अपनी काइंडनेस का बदला भी चुकाना चाहता था जो हजारों सालों पर यहाँ तक रहकर वो कर रहा था। जो देखकर चांग युआ की आवाज़ तुरंत ही सॉफ्ट हो जाती है और वो तुरंत ही कहता है, जू गुआन क्या तुम मुझे नहीं बचाओगे? जू गुआन की फिगर अचानक ही की गई रिक्वेस्ट से हिल गई होती है। हालांकि इस टाइम पे जॉन अचानक ही गायब हो गया होता है और अगली बार जब वो अपेयर होता है तो वो स्टोन स्टैचू के सामने होता है और रूलर बिना किसी हिचकिचाहट के उस स्टैचू के ऊपर अटैक कर देता है और एक आवाज़ आती है क्लिक, और स्टोन स्टैचू पूरी तरीके से तहस नहस होकर टूट जाता है। इस पे चारों तरफ दरारें आने लगती हैं और एक क्षण के बाद इस स्टैचू में ब्लास्ट हो जाता है और एक ब्लड रेड मिस्ट निकलती है। साथ ही ब्लड रेड मिस्ट के अंदर एक फिगर भी महसूस हो रही थी।
उसी टाइम पे चांग यू हुआ लड़खड़ा गया होता है और उसकी आंखें जो खून से लथपथ होती है धुंधली हो चुकी होती है और फिर साफ हो चुकी होती हैं। चांग यू हुआ का चेहरा पीला पड़ चुका होता है। आखिरकार उसे उसके एंसेस्टर द्वारा कंट्रोल किया गया था। तभी जान कहता है एक्सट्रीम थंडर गॉड, क्या उसकी फिजिकल बॉडी बहुत पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुकी है? जॉन ब्लड मिस्ट के बीच में खड़ी हुई फिगर को देख रहा होता है और महसूस हो रहा होता है उसे वही जो यान यहाँ पे सोच रहा होता है। जॉन की आंखें सिकुड़ी हुई होती हैं, जिसके बाद ये ब्लड मिस्ट धीरे धीरे छट जाती है और अंदर की एक फिगर धीरे धीरे बाहर आती है, जिसे देखकर जू गुआन के चेहरे के इंप्रेशन हार्ड हो गए होते हैं और उसके चेहरे पर डर को भी देखा जा सकता था। वो तुरंत ही कहता है, मास्टर, मास्टर आप मरे नहीं हैं। जू गुआन इसे फैमिलियर फेस को देखकर अंदाजा लगा सकता था और वो बिल्कुल भी गलत नहीं था, ये उसका ही मास्टर था, एक्सट्रीम थंडर का मास्टर चांग कीतियान। इस समय जू गुआन ने इस फिगर को देखा होता तो उसका दिमाग तो खो गया होता है, वो सबकॉन्शियस हालत में होता है। दूसरा जब जोयान की स्पिरिचुअल पावर बह गई होती है तो उसने ब्लड में इस फिगर को देखा हुआ होता है और कुछ सुराग महसूस किए होते हैं। तभी जॉन कहता है पपेट बॉडी, ऐसा लगता है कि वो वास्तव में काफी अच्छी तरीके से तैयार है। ऐसा लगता है कि ये गुस्सा और एंगर इतने सालों से इकट्ठा करके रखा गया है, साथ ही सोल के लिए भी ऐसा कर पाना इम्पॉसिबल है। जॉन ने तुरंत ही एक नजर में इस ब्लैक माउंटेन पर हो रही चीजों को समझ लिया होता है और इसके बाद जॉन जू गुआन की तरफ देखता है और जॉन तुरंत ही कहता है गोयान, क्या इस माउंटेन पे एक आध फॉर्मेशन है, क्या तुम देख सकते हो? जैसे ही जोयान गोयान को थपथपाता है जो कि अभी सो रहा होता है, वो फिर से जागकर जॉन के कंधे पर आ जाता है और तुरंत ही कहता है हाँ यहाँ पे सब कुछ लगभग बैरियर ही है। डॉग आई जैसे ही रिप्लाई करता है, लेकिन वो इस पर ज्यादा जोर नहीं दे रहा होता। तभी जॉन कहता है हर एक चीज एक बैरियर है, तो फिर ये ब्लैक माउंटेन आखिरकार किस चरी-, किस तरीके का बैरियर है और इसका काम क्या है? जॉन तुरंत ही पूछता है, जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि यह बैरियर की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि यह कोई प्रतिबंध है। और ये रिप्लाई करते हुए डॉग आई की आंखें थोड़ी सी धुंधली होती है और फिर वो तुरंत ही कहता है नहीं नहीं ऐसा लगता है यहाँ पे काफी सारे फॉर्मेशंस हैं जो कि छोटे छोटे फॉर्मेशन से मिलकर बने हुए हैं, मुझे इसे क्लोज से देखने दो। और डॉग आई अचानक इसमें इंटरेस्ट लेने लगता है और जॉन के सिर के ऊपर से उड़ गया होता है और उसकी आंखों से जो लाइट निकलती जो सीधे इस माउंटेन को ढक लेती है। जिसके बाद डॉग आई तुरंत कहता है अरे मामू मेरे को पता चल गया, ये पपेट फॉर्मेशन है, इस माउंटेन के नीचे डेड बॉडी है और उनमें से कुछ के अंदर बहुत ज्यादा एंगर, वे अभी अभी मर गए हैं और उनमें से कोई भी जिंदा नहीं है। गोयान जोयान के कंधे पर लौटाया होता है। वो तुरंत कहता है ये वो फॉर्मेशन जो इन पपेट्स को न्यूट्रेट कर रही है, जो देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ जाती है। ऐसा लग रहा था कि सिचुएशन उसकी उम्मीद से भी ज्यादा कठिन है और सच्चाई इतनी भी ज्यादा आसान नहीं जितनी की दिखाई दे रही थी। इससे पहले कि जॉन दोबारा बोल पाता उसे ब्लड मिस्ट से निकलने वाली फिगर रेनबो में बदलकर सीधा ही जॉन की तरफ उड़ चुकी होती है और बेहद तेज एंगर के साथ जॉन के सामने दिखाई देती है। उसका चेहरा काला होता है और उसके चेहरे पे कोई भी इंप्रेशन नहीं होते। हालांकि फेस में ह्यूमन जैसा था लेकिन दिख नहीं रहा था। ये जो पपेट होती केवल एक ही चीज चिल्ला रही होती, मुझे इस बॉडी पर कब्जा करने दो, ये बॉडी मुझे दे दो, मैं टेन थाउजेंड थंडर गॉड हूँ, मैं टेन नाइन मैं नाइन स्काइज के अंदर, नाइन हेवेंस के अंदर थंडर को कंट्रोल करता हूँ, मुझे ये बॉडी दे दो। यह बंदा बावला हो चुका होता है। साथ ही उसके चेहरे के साथ साथ उसकी आवाज भी भयानक होती है और कंटिन्यू उसकी दहाड़ चालू ही रहती है। उसका मुंह पूरी तरीके से खुला भी नहीं था, लेकिन जब उसकी आवाज निकली होती है तो काफी ज्यादा खतरनाक थंडर स्ट्राइक की तरह लग रही होती है। साथ ही जुआन के लिए पहली बार होती है जब उसने इसे की आवाज से थंडर को अपेयर होता हुआ देखा था और इतनी ज्यादा ठोस थंडर। जॉन ने देखा था इस थंडर की लाइट के साथ एक सर्कुलर पिलर होता है और चाहे आप इसे कैसे भी देखें, ये थंडर की पावर से रिलेटेड लग ही नहीं रहा था, बल्कि ये लाइट की एक रेज जैसा लग रहा होता है। ऐसा लग रहा था जैसे कि ये थंडर पूरी तरीके से ऑर्डर को फॉलो कर रही है और उस फिगर द्वारा बोले गए हर एक चीज को कर रही है। साथ ही तुरंत ही जॉन की खोपड़ी की झोपड़ी की तरफ बढ़ती है और इससे पहले कि जॉन रिएक्ट कर पाता, एक फिंगर अटैक जॉन की तरफ शूट हो चुका होता है, जो कि होता है एक्सट्रीम थंडर फिंगर। और साथ ही फिंगर अटैक में बहुत ज्यादा थंडर पावर होती है जो पतले पतले थंडर से मिलकर बनी हुई होती है और जॉन इससे रिएक्ट करते हुए बचने में कैपेबल नहीं हो सकता था। और एक पल के लिए जियोयान के सीधा ही चेस्ट से जाकर टकराती है और यहाँ पे जो पावर होती है कई लेवल तक बढ़ चुकी होती है, जिससे जॉन पीछे की तरफ फेंक दिया जाता है और चेस्ट में अचानक ही ब्लडी होल दिखाई देता है। लेकिन जॉन का मांस और ब्लड जल्दी से मिक्स होते हुए ठीक हो जाता है। लेकिन अभी तो अटैक शुरू हुआ था। जो यान के पास वापस में होश में आने से पहले ही इस फिगर ने जॉन को पकड़ लिया होता है, ऐसा लग रहा होता है। ये जॉन को अब टाइम वाइम नहीं देना चाहता, बल्कि जॉन को तुरंत ही पीटना शुरू कर देना चाहता है। जिसके बाद अचानक ही एक और थंडर अटैक जॉन के पेट से जाकर टकराता है काफी खतरनाक स्पीड के साथ। यहाँ तक कि इतना ज्यादा क्लोज से होता है कि जोयान के पास रिएक्ट करने का भी टाइम नहीं था। जॉन की आंखें सीरियस होती हैं, साथ ही आंखें चमक भी रही होती क्योंकि जोयान को इस थंडर में अब बहुत इंटरेस्ट आ रहा था, क्योंकि चाहे स्पीड का मामला हो, अटैक का मामला हो, ये काफी ज्यादा खतरनाक थी। हालांकि जॉन के स्पिरिट हार्ट जितनी अच्छी नहीं है जो सीधा ही जॉन को वाइड में टेलीपोर्ट करा सकती थी, लेकिन वास्तव में इसका इफेक्ट भी काफी ज्यादा टेलीपोर्टेशन जैसा ही लग रहा था, क्योंकि थंडर पैरों के नीचे साइन होती थी और आप गायब और दूसरी बार आप बंदे के आस सामने अपेयर होते थे, लेकिन सौ फीट के आसपास के दायरे पे। लेकिन फिर भी इस थंडर का बैटल में काफी ज्यादा अच्छा यूज हो सकता था, क्योंकि आखिरकार अब जोयान के पास जो कुछ भी है वो अभी भी जो थंडर हार्ट है वो रियल थंडर हार्ट है, जबकि जॉन के पास स्पिरिट हार्ट है वो अभी केवल पार्ट ऑफ सोल है, ना कि रियल हार्ट। साथ ही जॉन को अभी भी रियल हार्ट स्पिरिट हार्ट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं थी। इसके बाद जॉन के मॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड में भी जाना था और उसे हेवन ह्यूमन मेंशन के दो स्पिरिट किंग से भी निपटना था और उनका सामना करना था। इसलिए जॉन को हर कीमत पर एक्सट्रीम थंडर को जीतना ही होगा, ताकि थर्ड थंडर को पाने के बाद वो अपने स्पिरिट आर्ट यानी कि गोल्डन मिस्ट्रियस मंत्रा को अपग्रेड कर सके।
इस टाइम पे जॉन लड़खड़ा रहा होता और फाइट बैक नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास ये टाइम ही नहीं था, ना ही ये बंदे उसे टाइम दे रहा था। हालांकि बेशक जॉन शांत बैठकर मौत का इंतजार भी नहीं करने वाला था। सटीक तौर पर कहें तो ऐसा नहीं था कि जॉन एक्शन नहीं ले रहा था, बल्कि उसे एक्शन करने की जरूरत ही नहीं थी। जॉन देखना चाहता था कि क्या वास्तव में वो एक्सट्रीम थंडर की लिमिट्स को जान सकता है और उसके बारे में और इंफॉर्मेशन गैदर कर सकता है। आखिर आखिरकार एक्सट्रीम थंडर के थंडर गॉड ही इसकी ट्रू पावर को जानते हैं, तो जब तक ये इसकी पावर को शो कर रहा है जॉन इसे देखने के लिए तैयार था। आखिरकार इसे खुद समझने के बजाय किसी को देखकर समझना ज्यादा फास्ट हो सकता था और जॉन को जल्द से जल्द इसकी पावर को समझना था। तो जॉन अभी कह रहा होता, भाई तू मार, मैं पिटने को तैयार हूँ। जो यान की ताकत भी बढ़ रही होती है क्योंकि ये थंडर जॉन की बॉडी को रिफाइन कर रही होती है और जॉन की बॉडी अब पहले जैसी नहीं थी, उसके पास पर्याप्त एनर्जी और ब्लड के बिना ये मामला बेहद बेस्वाद लग रहा था। हालांकि जॉन थोड़ा सा एम्बेरस दिख रहा होता है, उसकी बॉडी में चोटें बढ़ने लगी होती है, लेकिन इसका कोई ज्यादा फर्क जॉन को पड़ नहीं रहा था। दूसरा वो पर्सन तुरंत ही कहता है, यानी कि जो गुयान, इम्पॉसिबल, ये पर्सन आखिरकार मास्टर की थंडर का सामना कैसे कर सकता है? आखिरकार ये पर्सन मेरे मास्टर के बॉडी के थंडर अटैक को कैसे कैसे बर्दाश्त कर सकता है? यहाँ तक कि इमॉर्टल बॉडी वाला स्ट्रॉन्ग पर्सन भी ऐसा नहीं कर सकता। एक पावरफुल बॉडी के साथ थंडर पावर का सामना करना बेहद खतरनाक है क्योंकि थंडर के अटैक बेहद वाइल्ड होते हैं। इस पर्सन को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे इसे थंडर से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। जो गुआन की मुट्ठियां भींची हुई होती है और आंखें कांप रही होती है। जुआन को देखते वो एकदम सीरियस लग रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है, इस बंदे की बॉडी के अंदर भी थंडर है, क्या ये एक हार्ट जो कि एक्सट्रीम थंडर का मुकाबला कर सकती है, ऐसी कोई थंडर हो सकती है? जुगुआन जब ये सोच रहा होता है उसका दिमाग हिल गया होता है और उसकी बॉडी अचानक से पीछे हटने लगती है। ये जानने में वो अनजान था कि जॉन आखिरकार इसका सामना कैसे कर पा रहा था, लेकिन उसी समय उसके कानों में अचानक ही घंटी की आवाज़ सुनाई देती है और अब आ जाती है, इतनी जल्दी मत जाओ, क्या तुम हजारों सालों की स्ट्रेटजी को ऐसे ही छोड़ देना चाहते हो? आराम से चिल करो। और जब जू गुआन अपना सिर घुमाता है तो वो देखता है एक बेहद ब्यूटीफुल लड़की उसके पीछे खड़ी हुई होती है। साथ ही यह क्वीन होती है जो हल्की सी स्माइल के साथ उसे देख रही होती है और यह क्वीन की सीधी उसे चेतावनी थी कि बेटे यहाँ से जाने की कोई जरूरत नहीं, जहाँ खड़े हो वहीं खड़े रहो। साथ ही एम्प्रेस अभी तक जो चुपचाप फाइट देख रही थी, यह पहली बार था जब एम्प्रेस ने कुछ बोला था। वो हालांकि जॉन की मदद के लिए नहीं आई, लेकिन वो जो गुआन को रोकने के लिए जरूर आई थी, जो यहाँ से निकलकर भागना चाहता था। दूसरी तरफ जू गुआन का जो फर्स्ट रिएक्शन होता वो क्वीन की ब्यूटी को देखकर अट्रैक्ट होना था, लेकिन इस टाइम पे उसके दिल में एक घबराहट होती है। क्वीन के अट्रैक्शन से न जाने उसे क्यों हल्का सा डर महसूस हो रहा होता है। जू गुआन का चेहरा तुरंत ही कोल्ड हो गया होता है और अपनी बॉडी में फॉर्मेशन पावर को एक्टिवेट करते हुए बिना किसी बातचीत के वो जू गुआन सीधा ही क्वीन के ऊपर एक अटैक कर देता है। जू गुआन के थॉट के हिसाब से ऐसी ब्यूटीफुल लड़की, उसके पास कोई अटैक पावर तो नहीं होनी चाहिए, ये सिर्फ एक ऐसी खिलौने जैसी चीज होनी चाहिए जिसे जोएन जैसा पावरफुल पर्सन केवल अपने मन को बहलाने के लिए रखता है। इसीलिए क्वीन की पावर को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होना चाहिए। जुगुआन क्वीन की ब्यूटी को इग्नोर कर देता है और तुरंत ही उसे मारने के लिए आगे बढ़ जाता है। क्वीन को मारने की डिजायर, हालांकि बंदे का ड्रीम काफी बड़ा था और उसकी पाम अटैक की फॉर्मेशन क्वीन को घेर भी लेती हैं।
जुगुआन के मन में पहले से ही था कि अब तो ये गई। साथ ही वो तुरंत ही कहता है, नॉर्मल टाइम होता तो मैं तुम्हारी जैसी ब्यूटीफुल लड़की को कभी नहीं मारता, क्योंकि तुम्हारी जैसी ब्यूटीफुल लड़की को टेन थाउजेंड ईयर्स में भी देखना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन अफसोस की बात है कि तुम यहाँ खुद मरने आई हो, इसलिए तुम्हें मुझे क्रूअल होने पर दोष नहीं देना चाहिए। जैसे ही जुगुआन ने अपनी बात को कंप्लीट किया होता है, उसकी पाम अभी भी क्वीन के पास नहीं पहुंची होती, लेकिन वो देखता है बिना किसी टकराव के ये अपने आप ही हवा में गायब हो चुकी है। जो देखकर क्वीन तुरंत ही कहती हो थैंक यू थैंक यू. वैसे इस तरीके की तारीफ बुरी नहीं है, आप कम से कम इस खड़ूस से तो अच्छे ही हैं। हालांकि क्वीन ने एकदम नॉर्मली उसका जो बातचीत था लिया होता है, लेकिन यहाँ पे जुगुआन का पसीना छूट गया होता है। वो और ज़्यादा डर गया होता है कि इस लड़की ने बिना एक्शन लिए ही उसके अटैक को सिर्फ अपने प्रेशर के साथ ब्रेक कर दिया। क्या ये बहुत लापरवाही भरी बात नहीं थी? यानी कि नॉर्मल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो लोग चुपचाप और शांत दिखाई देते हैं और जिनका और अब वीक लग रहा होता है, उनमें से ज़्यादातर लोग होते हैं ओल्ड एशियंट पावरफुल मॉन्स्टर्स, जो केवल खुद को छिपा कर रखते हैं और ज़्यादा दिखावा नहीं करते। और मुझे डर है कि ये लड़की भी उनमें से एक होनी चाहिए। वो तुरंत ही कहती है, ये असली पावर हाउस है। जुगुआन क्या आंखें सिकुड़ चुकी होती है और वो धीमी आवाज में बड़बड़ाता है। तभी क्वीन तुरंत ही कहती है, जल्दी मत जाओ, अभी तो फाइट का इंटरेस्ट स्टार्ट हुआ है, मैं इसे मिस नहीं करना चाहती, तो चुपचाप जहाँ खड़े हो वहीं खड़े रहो। ऐसा कहते हुए क्वीन के चेहरे पे एक स्माइल होती है। जो सब जुगुआन उसे ये स्माइल किलिंग स्माइल से ज़्यादा खतरनाक लग रही होती है। ऐसा लग रहा होता है केवल क्वीन उसको बातचीत के दौरान ही बात करके मार देगी। दूसरा इस टाइम पे ब्लैक माउंटेन पे लगे हुए बैरियर्स धीरे धीरे गायब हो रहे होते हैं और हवा में सभी बैरियर्स गायब हो चुके होते हैं। ऐसा लगता था जॉन हवा में अकेला था, लेकिन तभी अचानक ही फटने की आवाज आती है और जॉन पे अटैक कर रहा है ये बंदा भी धीरे धीरे शांत हो गया होता है और वो तुरंत ही कहता है, तुम्हारे पास भी हार्ट ऑफ थंडर है। जॉन की बॉडी पर थंडर को देखकर उस फिगर की आवाज आती है। आखिरकार कई हमलों के बाद उसने पाया था कि वो जॉन को नहीं हिला पाया, इसीलिए ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जो कि उसकी थंडर को रोक सके। फिजिकल बॉडी के बस की बात भी ये नहीं थी, यानी कि जॉन के पास भी पावरफुल थंडर हार्ट होना चाहिए जो बैटल के मामले में सेकंड रैंक के थंडर हार्ट के साथ कॉम्पिटिट कर रहा है। और जैसे ही जॉन की बॉडी से थंडर लाइट चमक रही होती है, एक्सट्रीम थंडर गॉड चांग कीटियान धीरे धीरे समझ में आने लगा होता है कि उसके सामने का पर्सन सिर्फ फिजिकल बॉडी नहीं बल्कि थंडर पावर का भी यूज कर रहा था और अपनी थंडर पावर से उसकी थंडर पावर को ब्रेक कर रहा था। इसीलिए वो अभी तक इससे निपटने में कैपेबल नहीं था, ना ही उसे चोट पहुंचाने में। लेकिन ये चांग कीटियान के लिए अच्छी न खबर नहीं थी। अगर जॉन के पास वास्तव में हार्ट ऑफ थंडर है तो बॉडी को कब्जा करने की तो बात ही दूर, वो फाइट में भी मुसीबत में पड़ जाएगा। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है, क्या तुम बस यही सब कर सकते हो? जॉन की आवाज एकदम उदास होती है और आंखों में वो सड़ी हुई पपेट को देख रहा होता है। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, जब तुम्हारे पास पहले से ही हार्ट ऑफ थंडर है तो तुम्हारा यहाँ आने का क्या मोटिव?
तुम मुझे परेशान करने के लिए आए हो। चांग कीटियान की आवाज़ एकदम वाइल्ड तरीके से भरी हुई होती है और इस थंडर ने उसे चारों तरफ से घेर लिया होता है। जो देखकर जॉन कहता है मुझे ये हार्ट ऑफ थंडर चाहिए। जॉन अब पहले की तरह रिस्पेक्टेड नहीं होता, बल्कि सीधा ही जो यान ने ईगोइस्टिक तरीके से कहा होता है कि दे रहा है वरना पेल दूं। हालांकि ये रहा होगा कभी सीनियर जिसने सेनेक्सी के खिलाफ लिए लड़ाई लड़ी होगी, लेकिन ये अपने दिमाग और विवेक दोनों को खो चुका था, इसीलिए अब इसे केवल एक क्रूअल पर्सन माना जा सकता था जिसकी रिस्पेक्ट करना पानी में, आई I मीन mean, पानी में नहीं, समंदर में पत्थर फेंक के पुल बनाने जैसा था। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है क्या तुम पागल हो, क्या तुम इतने लालची हो, क्या तुम एक ही टाइम पे दो हार्ट ऑफ थंडर अपनी बॉडी में रखना चाहते हो? भले ही तुम्हारे पास इतनी वाइल्ड एनर्जी हो, लेकिन भले ही तुम कितने भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, तुम्हारे पास इसे पाने का मौका नहीं हो सकता। तुम दो वाइल्ड एनर्जी को कभी भी नहीं संभाल पाओगे। ये सिर्फ तुम्हारी इच्छाधारी सोच है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। चांग कीटियान को भरोसा ही नहीं था कि भाई दो ओरिजिन हार्ट कोई कैसे अपनी बॉडी में कैरी कर सकता है। भाई वो पांच कैरी करके चल रहा है, पता चलेगा इसकी फटकर पैजामा हो जाएगी, देखना तुम अभी। लेकिन जुआन ने भी उम्मीद की किरण को बरकरार रखा हुआ होता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि चांग कीटियान के पास अभी भी सोचने समझने की ताकत हो सकती है। जो देखकर जुआन तुरंत कहता है अब सेनेक्सी मुसीबत में है और आउटर वर्ल्ड ने इस पर अटैक कर दिया है। मुझे उम्मीद है कि सीनियर ये थंडर मुझे दे सकते हैं। सेनेक्सी को अब इस थंडर की पावर की जरूरत है। जुआन उसे रिस्पेक्टेडली ग्रीट करता है, लेकिन चांग कीटियान ने जो किया वो ये था कि जोयान उसका सम्मान नहीं कर रहा है, वो केवल यहाँ उससे रिक्वेस्ट कर रहा है। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है सेनेक्सी मुसीबत में है, लेकिन सेनेक्सी कौन है? आपने कहा कि आप यहाँ से चले जाएंगे, मैंने आपसे कहा कि आप यहाँ से चले जाओ, फिर तुम्हारी यहाँ रुकने की हिम्मत कैसे हुई? क्या तुम वास्तव में खुद को बहुत ज़्यादा ही स्ट्रांग समझते हो? जैसे कि जॉन को उम्मीद थी इसकी याददाश्त बिल्कुल भी नहीं थी। वो केवल खुद को कुछ ही चीज़ों के साथ सोच रहा होता और वो कुछ चीज़ें थी कि मैं खुद को रेनकार्नेट कैसे करूं। इसके अलावा इसे ज़्यादा चीज़ें तैयार या याद नहीं थी। साथ ही चांग युवा द्वारा तैयार की गई फॉरबिडन टेक्निक उसे लाइफ में वापस ला सकती है, जिसका नाम है एक लाइफ के बदले एक लाइफ। चांग कीटियान की सोल लंबे टाइम से एल्यूजन में है, जिसके कारण उसका जो बिहेवियर वो मॉन्स्टर्स की तरह हो चुका है, जिसे ठीक करना भी इम्पॉसिबल था। इसलिए जान तुरंत ही कहता है क्योंकि सीनियर नहीं चाहते तो मुझे माफ़ करिएगा, लेकिन मुझे ये खुद ही करना पड़ेगा, क्योंकि ये थंडर तो आज मैं लेके ही जाऊंगा। भले इसके लिए मुझे आपकी लेनी पड़े, जान लेनी पड़े, मुझे भले ही आपकी जान लेनी पड़े। मर चुका है वो बंदा, जान चाहे भी तो भी कुछ नहीं कर सकता। गंदा मत सोचना। क्यों निकल जाते हैं डबल मीनिंग वर्ड्स मेरे मुंह से। जॉन अचानक ही चांग कीटियान की तरफ देखता है और इस टाइम पे चांग कीटियान के पास मौजूद पपेट उसे प्रोटेक्ट नहीं कर सकती थी। साथ ही जॉन के पास भी इस टाइम पे फिजूल का कोई टाइम नहीं होता। जॉन जानना चाहता था कि क्या वास्तव में चांग युआ और जुगुआन वास्तव में चांग कीटियान को लाइफ में वापस ला सकते हैं, लेकिन ये अगर ऐसा कर सकते तो क्या अब तक ये कर नहीं लिया होता। कम से गुजुआन केवल पपेट को रिफाइन कर रहा है और लगातार जीवित प्राणियों को मारकर उन्हें ब्लैक माउंटेन में फेंक रहा है, तो क्या ये चांग कीटियान के कल्टीवेशन के लिए हो सकता है? और इस टाइम पे चांग कीटियान भी अचानक ही हिल गया होता है। उसके वर्ड्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं शायद, इसलिए उसने जोयान के अंदर से बढ़ते हुए खतरे को महसूस किया था तो उसके पैरों के नीचे काफ़ी सारे थंडर बोल्ट्स अपीयर होते हैं और उसकी फिगर अचानक ही गायब हो जाती है। लेकिन अगले ही पल चांग कीटिया ने जो दुनिया देखी होती है उसने जमीन को हिला दिया होता है और चारों तरफ बदलाव होने लगे होते हैं। बंदर जॉन को मारने के लिए बढ़ा तो था, लेकिन अचानक ही गायब हो गया था और उसके बाद उसके कान में सिर्फ एक आवाज सुनाई देती है, fire divine domain heaven refining divine fires, three divine fires. और यह होता है जॉन का डिवाइन रियलम, जो कि काफी चौंकाने वाला होता है। इस टाइम पे जॉन की थंडर पावर और फ्लेम पावर वैसे ही अपने एक्सट्रीम लेवल पर होती हैं। जॉन इसके साथ फिजूल का टाइम बर्बाद करना नहीं चाहता था। जॉन इसे अपने डिवाइन रियलम में ले जाकर इसकी बॉडी को तोड़कर इसकी बॉडी से थंडर को निकाल लेना चाहता था, क्योंकि उस जगह पर चाहे थंडर हो या फिर गॉड ऑफ थंडर, सभी की लंका लगाई जा सकती थी। हालांकि ये थंडर स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अगर ये जोयान का डिवाइन रियलम है तो ये फ्लेम डिवाइन रियलम होगा, जो कि तीन फ्लेमों से बना हुआ होगा और फ्लेम ही वहां पे स्ट्रॉन्ग होगी। जिसके बाद यहाँ का आसमान तीन अलग अलग कलर का दिखाई दे रहा होता है और ये जलते हुए फ्लेम के कुलड्रोन की तरह गर्म होता है, जहाँ पे थंडर बेचैन हो रही होती है और ये पपट की जो बॉडी होती है धीरे धीरे मेल्ट हो रही होती है। यहाँ पे इस थंडर के सबसे पहले रिएक्शन होते कि वो चांग कीटियान से छुटकारा पाना चाहती थी। तभी जॉन अपने हाथ को हवा में रखता है और सभी डायरेक्शन से तीनों ही फ्लेमें हवा में डांस करते हुए जैसे कुलड्रोन के अंदर पिल को रिफाइन किया जाता है वैसे इस बॉडी को रिफाइन करने लगती हैं और इसके चारों तरफ घूमकर दे मटके पे मटका, अभी आई मीन ठुमके पे ठुमका मार रही होती है इस बॉडी को, जैसे ये अपना इंट्रोडक्शन दे रही हो। मैं व्हाइट फ्लेम बायान, मैं इटर्नल फायर और मैं टेन थाउजेंड डेमोनिक फ्लेम। यहाँ थंडर की फट गई होती है कि ये कैसी जगह पे भेज दिया मुझे। ये पूरा का पूरा प्लेस एक कुलड्रोन की तरह था जहां पे इन्हें पेला जा रहा था। एक पल के लिए चांग कीटियान की जो पपेट की बॉडी होती है उसे सफेद कलर का फॉग निकलने लगता है, यानी कि धुआं। यहाँ के टेम्परेचर के कारण यह धीरे धीरे जल रहा होता है। जिसके बाद आवाज आती है, नहीं नहीं, मैं तुम्हें ये थंडर दे दूंगा, क्या तुम मेरी सोल को जिंदा छोड़ सकते हो? मेरी काइंडनेस के लिए मैंने सेनेक्सी के लिए एक बार लड़ाई लड़ी थी। हालांकि पपेट के अंदर काफी ज्यादा गुस्सा था, लेकिन गुस्सा चाहे कितना भी ज्यादा क्यों ना हो, जब ऊपर से मार पड़ती है ना तो होश में सभी आ जाते हैं। ये यहाँ का टेम्परेचर झेलने के लायक नहीं था। जन की तीनों फ्लेमों की जलन से यह बंदा आखिरकार पिल की तरफ भुंजने लगा होता है। साथ ही अगर वो इस जगह को ब्रेक भी करना चाहता तो भी चांग कीटियान की बची हुई सोल के पास इतनी पावर नहीं थी, ना ही इतनी इमॉर्टल पावर कि वो डिवाइन डोमेन को क्रैक कर सके। और डिवाइन डोमेन को क्रैक करना तो दूर, ये पूरी तरीके से थंडर पावर पर डिपेंड है। हालांकि ये थंडर पावर स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अफसोस की बात है कि ये जो जगह थी वो तीन ओरिजिन फ्लेम की जगह थी। तो यहाँ पे थंडर हार्ट के भी पर खच्चे उड़ रहे होते हैं और वो भी इस रियलम को ब्रेक करने में कैपेबल नहीं थी, क्योंकि ये दूसरे प्लेम दूसरे प्लेस की हार्ट ऑफ थंडर है, लेकिन ये तीन हार्ट ऑफ फायर हैं, इसीलिए वो इसे ब्रेक करने में कैपेबल नहीं थी। साथ ही इसकी पावर भी यहाँ पे सप्रेस हो चुकी थी।
इमोर्टल डिवाइन डोमेन अभी भी ये बहुत बुनियादी है और इसमें अभी भी बहुत सुधार की गुंजाइश है। जॉन भी इसे महसूस कर सकता था, लेकिन ये उसका खुद का प्लेस था, चाहे जैसा भी हो, ये अभी भी ना से तो अच्छा ही था। और इस जगह पर जोयान के लिए सब कुछ एक चींटी की तरह था, जहां वो अपनी मर्जी के हिसाब से किसी भी चीज को कंट्रोल कर सकता था, किसी की लाइफ और डेथ को भी। जिसके बाद जोयान नहीं रुकता और धधकती हुई फ्लेम में चारों तरफ से घेर रही होती इस पपेट को, और बॉडी पे बचा हुआ सड़ा गला मांस भी अब धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो चुका होता है, जिसके बाद ये पूरी तरीके से स्केलेटन में बदल चुका होता है, लेकिन केवल अंदर एक हार्ट धड़क रहा होता है, जो देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ जाती है। उसने देखा कि उसका दिल तेजी से धड़क रहा था और अचानक इससे एक वाइल्ड ऑरा प्रोड्यूस होने लगता है। उसी टाइम पे जॉन का डिवाइन डोमेन अचानक ही डिस्ट्रॉय हो जाता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है ये पावर। जॉन की आंखें सिकुड़ गई होती है और वो तुरंत ही पीछे की तरफ चला जाता है। अचानक ही जॉन के पीछे एक ठोस ब्लडी पाम दिखाई देती है। साथ ही इस पाम की पांचों की पांचों उंगलियां अचानक ही बंद हो जाती हैं। पूरा ब्लैक माउंटेन अचानक ही स्ट्रॉन्ग एयर के साथ उड़ा दिया जाता है और हवा में एक बड़ा सा फिगर अपेयर होता है जो सौ फीट का होता है। सिर पर दो सींग होते हैं और पीठ पर तेज कांटों से ढकी हुई होती है। साथ ही उसके सामने के दो लंबे दांत भी दिखाई दे रहे होते हैं। जब जॉन इसे देखता है तो काफी हैरान होता है। साथ ही इस ब्लैक माउंटेन मॉन्स्टर की पूरी बॉडी में एक अलग ही एंगर होता है और चेस्ट पर एक सेंटर में एक ब्लड होल होता है, जिसके अंदर ऐसा लग रहा था कि थंडर्स घूम रही हो। ऐसा लग रहा था जैसे रैंक टू की थंडर को यहाँ पे सील कर दिया गया था। साथ ही जैसे जैसे इसका एंगर बढ़ता जा रहा होता है, इसकी बॉडी का एनर्जी मास भी ठीक हो रहा होता है। साथ ही ये जो मास होता है बिल्कुल आर्मर की तरह कंडेंस हो रहा था और इसकी फिगर जो सौ फीट तक फैल गई थी काफी अजीब लग रही थी, लेकिन ये धीरे धीरे सिकुड़ते हुए नॉर्मल साइज तक आ गई होती है। और अगले ही पल वर्ल्ड में एक ब्लास्ट होता है और ये मॉन्स्टर की फिगर गायब हो गई होती है। जब यह फिर से अपेयर होता है तो दो तेज ब्लेड इसने पकड़े हुए होते हैं, जिससे तेज थंडर स्ट्राइक घूम रही होती है। ये दोनों थंडर स्ट्राइक जब जॉन पर अटैक करती है तो जोयान देखता है कि एक मॉन्स्टर भी तुरंत ही उसके सामने आ गया था। तभी एक ही पल में जॉन की बॉडी में ब्लैक लिक्विड आ जाता है जो व्हाइट गॉड आर्मर होता है, और जॉन अपने सामने के मॉन्स्टर से लड़ने के लिए अपने फिस्ट अटैक का यूज करता है। उसी समय जो यान की आंखों से एक लाइट ग्लो होती है और चारों तरफ दिन जैसा उजाला हो गया होता है, जिससे मॉन्स्टर की बॉडी और उसके दोनों के दोनों ब्लेड हवा में ही रुक चुके होते हैं। और जो यान की फ्लेम से लिपटी हुई फिश ने उसकी खोपड़ी पर अटैक किया होता है। तभी जॉन कहता है, अभी अभी मेरे डिवाइन रियलम को तोड़ने की पावर किसमें थी? जॉन की आंखों के सामने अंधेरा होता है। जॉन को पता था इस रियलम को तोड़ने की जो पावर थी वो चांग कीटियान से नहीं आई। आखिरकार चांग कीटियान की बदलती हुई फिगर को देखकर उसकी पावर को स्ट्रांग होना चाहिए, लेकिन इतना भी नहीं, और जॉन को उसकी कोई परवाह भी नहीं थी। यह ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ पे और भी कोई पावरफुल पर्सन है, और अगर उसके पास जॉन की फ्लेम डिवाइन रियलम को ब्रेक करने की पावर नहीं होती तो चांग कीटियान को जॉन द्वारा मार दिया गया होता। यानी कि चांग कीटियान केवल शतरंज का एक मोहरा है। जो देखकर जॉन कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि चांग कीटियान एक्सट्रीम थंडर गॉड नहीं है।
जॉन कंफ्यूज होता है। दूसरे जॉन का पंच खाकर जो ये मॉन्स्टर पीछे की तरफ गया होता है, ये वापस से खुद को बैलेंस कर लेता है और उसकी चेस्ट पर दो फिस्ट के निशान बने हुए होते हैं। चांग कीटियान के अंदर इस टाइम पे जो कुछ भी बचा था वो सब कुछ पहले ही खो चुका होता है। ऐसा लग रहा था वो अब ह्यूमन वर्ड्स नहीं बोल सकता। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी और पावर के कंट्रोल में था। उसकी आंखों में केवल एक किलिंग इंटेंट होता है जो चांग कीटियान को एक डेथ वेपन बना रहा होता है। दोस्तों जॉन यहाँ चांग कीटियान को कोई मौका नहीं दे रहा होता, लेकिन वो ये भी पता लगाना चाहता था कि आखिरकार यहाँ की स्पेशल सिचुएशन है क्या। एक्सट्रीम थंडर को पकड़ने और उसे स्वेलो करने से पहले यहाँ और कौन है। दोस्तों ये मॉन्स्टर जिसे जॉन की व्हाइट फ्लेम लाइट से कंट्रोल किया गया था, एक बार फिर से तेज स्पीड के साथ जॉयान की तरफ आ जाता है और अपने तेज डबल ब्लेड जॉन की तरफ लहरा देता है। इसने जॉन की खोपड़ी पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया था, जो देखकर जॉन कहता मुझे उम्मीद नहीं थी एक्सट्रीम थंडर के गॉड की डेथ के बाद उसे दूसरों के द्वारा एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। यह वास्तव में काफी अजीब है, लेकिन जिस पर्सन ने भी ऐसा किया है वो बहुत घटिया है। और ऐसा कहते हुए जॉन का वाह हुआंग रूलर हवा में अपीयर होता है और खतरनाक थंडर पावर के साथ रोर करते हुए बाहर निकलता है। लेकिन ये अफसोस की बात थी कि जॉन अभी भी उतना स्ट्रांग नहीं था। साथ ही जॉन इमॉर्टल डिवाइन रियलम का यूज थोड़े टाइम के अंदर दूसरी बार नहीं कर सकता, वरना वो चांग कीटियान को दबाने के लिए फ्लेम गॉड रियलम में जरूर ले जाता। दूसरे जॉन ने यह भी पाया था कि चांग कीटियान बिना किसी दिमाग के खतरनाक थंडर का यूज आंख बंद कर करके कर रहा है, इसलिए जॉन इस मॉन्स्टर के साथ अपनी फाइट को स्टार्ट कर देता है। इस टाइम पे चांग कीटियान का भी जो एंगर होता है उस पर हावी था, जिसने उसे मॉन्स्टर में बदल दिया था। दूसरी तरफ इसके अटैकों का जो पैटर्न होता है बिल्कुल सीधा सिंपल था, जो कि जॉन को जल्द ही पता चल जाता है और इसे देखकर जॉन भौहें चढ़ा लेता है और डॉग आई को थपथपाते हुए कहता है यहाँ के सभी बैरियर्स तोड़ो, ऐसा लगता है कि कोई भागना चाहता है। जैसे ही जॉन ने यह कहा होता है, चांग कीटियान जो गुस्से से बड़ा हुआ होता है उस पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि वो अपनी थंडर पावर से जॉन के ऊपर अटैक करता है। और ऐसा लग रहा था ये एक्सट्रीम थंडर की रियल पावर नहीं थी, ये केवल जॉन को रोकने के लिए था। और चांग कीटियान के साथ ये जो फाइट होती केवल धूप की छड़ी जितनी ही तक गुजरी थी, लेकिन जो यान को यकीन नहीं था, हालांकि जगह बड़ी नहीं थी इसीलिए जॉन को यकीन नहीं था कि जिस पर्सन के पास एक्सट्रीम थंडर है वो यहाँ से चला गया है या नहीं। दूसरा डॉग आई भी सीरियसली जॉन को देता देख रहा होता, वो उसे गाली देना चाहता था, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहता और तुरंत ही उसकी आंखों से लाइट फूट पड़ती है और एक पल में यहाँ के सारे बैरियर्स डिस्ट्रॉय हो चुके होते हैं। जॉन तुरंत ही कहता मुझे लगता है ये फॉर्मेशन बैरियर्स जू गुआन के मर्जी से नहीं बने, बल्कि इनका अपना एक मतलब होना चाहिए। साथ ही अजीब सी फीलिंग स्ट्रांग होती जा रही होती, चाहे चांग यू हुआ हो, जू गुआन हो, उनके मोटिव इरादे जॉन को अनएक्सपेक्टेड महसूस करा रहे थे। हालांकि ये सभी अपने मोटिव को शो करते हुए महसूस हुए थे, लेकिन अगर इनके बारे में ध्यान से सोचे तो इन्होंने कभी भी सीक्रेट को रिवील किया ही नहीं था। दोस्तों डॉग आई के एजोर लाइट ने आसपास के सारे ही बैरियर्स को तोड़ दिया होता है, यहाँ तक कि इस प्लेस को बना के रखने वाले बैरियर्स को भी उसने नहीं छोड़ा होता, जिसके कारण ब्लैक माउंटेन सहित हर एक चीज मिरर की तरफ ब्रेक होने लगती है। हालांकि इसके डिस्ट्रॉय होने की जो स्पीड होती है वो थोड़ी धीमी होती है और जॉन भी यहाँ रुक गया होता है और सीधा ही बाहर निकलने के लिए दौड़ पड़ता है।
जॉन को उम्मीद थी कि अभी भी वो उस बंदे को पकड़ सकता है, लेकिन यहाँ पे डेमोनिक चांग की टियान की स्पीड जॉन को पकड़ लेती है और वो जॉन पे बारिशों की तरह अटैक करना शुरू कर देता है और जॉन को ब्लॉक कर देता है, जिसके बाद अचानक ही महसूस होता है जैसे टाइम रुक गया हो। जिसके बाद जॉन कहता है यहाँ के असली मास्टर को जाने से रोकने के लिए मैं टाइम में देरी कर रहा हूँ, गोयान इस जगह को सील कर दो। जो देखकर डॉग आई तुरंत कहता है ये ये मामू मैं तेरा गुलाम नहीं हूँ यार, इज्जत से बात किया कर यार, मैं, मैं, मैं करता हूँ करता हूँ रुक जा। उसे लग रहा होता है कि जॉन केवल उसे सर्वेंट की तरह यूज कर रहा है। जब कहता है फॉर्मेशन तोड़ दो तो फॉर्मेशन तोड़ो, फॉर्मेशन बनाओ दो फॉर्मेशन बनाओ, दूसरी कोई चीज करता ही नहीं है ना इज्जत से बात करता। लेकिन गोयान यहाँ पे काफी पावरलेस भी महसूस कर रहा होता है। तभी जॉन कहता है जल्दी कर चूतिया, वो भाग जाएगा। जो सुनकर डॉग आई कांपने लगती है और तुरंत ही आसपास के स्पेस को स्कैन करते हुए सभी बैरियर्स को क्रिएट करती है। साथ ही यहाँ का स्पेस ढहता नहीं है बल्कि एकदम स्टेबल हो गया होता है। जिसके बाद वो तुरंत कहता है golden cauldron second sky array. जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता है हालांकि ये एरे आसपास के स्पेस को सील कर देता है और यहाँ पे कोई भी एग्जिट और एंट्रेंस पॉइंट नहीं है, लेकिन इसे बनाए रखने की जो लिमिट है वो केवल दो अगरबत्ती जलने जितने का ही टाइम दे सकती है, इससे ज़्यादा नहीं। तो मामू अगर तू उसे मारना चाहता है तो तेरे पास ज़्यादा मौका नहीं है, मेरे पास दूसरा कोई भी ऑप्शन नहीं, क्योंकि मैं अगर कोई बड़ी फॉर्मेशन बनाता हूँ तो बहुत टाइम लगेगा, इतने टाइम पे इतना ही मिलेगा रे मामू। दूसरा जॉन डॉग आई को इग्नोर कर देता है और अपनी तरफ आ रहे मॉन्स्टर को देखता है। साथ ही एक्सट्रीम थंडर के कारण ये मॉन्स्टर जॉन को तुरंत ही पकड़ सकता था, लेकिन जॉन इस पर लड़ाई करते हुए इसे तुरंत ही पीछे की तरफ धकेल देता है। जॉन अभी भी सोलज का टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता था। जॉन की डोमेन लेवल की स्पिरिचुअल पावर निकलती है और आसपास के स्पेस को कवर कर लेती है, लेकिन जॉन को कोई भी ब्रीथ या ऑरा महसूस नहीं हो रहा होता। जो देखकर जॉन कहता है क्या मैं कुछ ज़्यादा ही सोच रहा हूँ, आखिरकार ये एक ऐसी जगह है जिसे अभी भी ताइक्सू द्वारा टच नहीं किया गया है, और अगर इस मॉन्स्टर की बॉडी में एक्सट्रीम थंडर का ओरिजिन नहीं है तो उसे इसी प्लेस पर होना चाहिए। वह डिस्ट्रक्टिव हेवनली थंडर और हाउतियान थंडर। क्या आप एक्सट्रीम थंडर के ओरिजिन को समझ सकती हैं? जॉन तुरंत ही अपने दोनों ही हार्ट ऑफ थंडर से पूछता है। आखिरकार ये दोनों ही सोर्स ऑफ हार्ट और पावर हैं, तो ये एक दूसरे को समझ सकते हैं। साथ ही जो यान यहाँ पे अंदाजा भी लगा सकता था कि आसपास जो एक्सट्रीम थंडर फैली हुई है वो रियल थंडर नहीं है, बल्कि केवल पार्ट ऑफ थंडर होनी चाहिए, यानी कुछ पावर। तभी दोनों हार्ट ऑफ थंडर कहते हैं बिल्कुल एक्सट्रीम थंडर की ओरिजिन पावर यहाँ बिखरी हुई है, यानी कि ये कोई स्ट्रॉन्ग थंडर नहीं है, इसीलिए एक्सट्रीम थंडर की ओरिजिन को यहाँ नहीं होना चाहिए। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है यहाँ नहीं, यानी कि जो यान ने इस जगह को सील करने में लेट कर दिया और कोई हार्ट ऑफ थंडर को लेकर यहाँ से भाग चुका है, या सटीक तौर पर कहे तो उस पर्सन के पास जो वास्तव में एक्सट्रीम थंडर का ओनर है वो यहाँ से चला गया होगा। दूसरी तरफ इस टाइम पे ये जो मॉन्स्टर होता है ये जॉन के ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ जाता है, जो देखकर तो जॉन की नसें तन चुकी होती, जॉन पहले से ही काफी गुस्से में था और ऊपर से ये चूतिया जो यान को बार बार परेशान कर रहा था। जॉन ने देखा था इस बंदे के पास कोई भी टारगेट नहीं, आंख बंद करके ये कहीं भी अटैक कर रहा है, तो जॉन की आंखों में अंधेरा छा गया होता है। जॉन उस बंदे का पीछा करने की स्ट्रेटजी नहीं बनाता, लेकिन जॉन तुरंत ही white destructive heavenly thunder meridians को ओपन करता है और ब्लैक थंडर जॉन के चारों तरफ फैल चुकी होती है। जिसके बाद जॉन अपने पंच को क्रिएट करते हुए कहता है, मैं इस पंच में काफी लॉन्ग टाइम से एनर्जी को स्टोर करके आपके लिए तैयार कर रहा हूँ। मैं देखना चाहता हूँ कि क्या आप इसे बर्दाश्त कर सकते हैं। जॉन मॉन्स्टर को देखते उसकी आंखों में एक स्ट्रॉन्ग किलिंग इंटेंट होता है। जॉन ने रास्ते में अनगिनत मॉन्स्टर्स का अनगिनत बार सामना किया था और जॉन की डिवाइन वो मार में भी अनबीटेबल पावर थी और यही एक रीजन भी था कि जॉन की वाइड मिस्टीरियस मेरिडियन के ओपन होते ही थंडर पावर अपीयर होती है। साथ यहाँ पे इस मॉन्स्टर की आंखों में भी हल्का सा बदलाव देखा जा सकता था, जैसे उसे भी इस पंच से डर महसूस हुआ हो। इसीलिए वो तुरंत ही अपने हाथों के दोनों ही ब्लेड जो यान की तरफ फेंकता है। साथ ही अचानक उसके ब्लेड से ब्लड निकलता है। हालांकि ये पता नहीं था कि ब्लड था या पॉइजन, लेकिन ये थ्रेट्स में बदलकर जो यान की तरफ जाता है। जॉन हवा में से डोच नहीं करता, बल्कि वो उस मॉन्स्टर की तरफ बढ़ जाता है और सीधे ही अपने पैर को आगे बढ़ाता है। जॉन का पीछे हटने का कोई इरादा नहीं। अंगड़े पर यह तेज ब्लेड जॉन के कंधे और जांघों को छेद देते हैं, लेकिन ऐसा लग रहा होता है जॉन को रोकने में कैपेबल नहीं थे और जॉन बेहद तेज स्पीड के साथ इस मॉन्स्टर की तरफ आ गया होता है। और इस टाइम पे जॉन की फिगर इस मॉन्स्टर के सामने आ चुकी होती है और जॉन अपनी फिस्ट को बिना किसी हिचकिचाहट के इसकी खोपड़ी पे बजा देता है। जब बाद वाला इस पंच को सहता है तो उसे वास्तव में मूवमेंट करने का टाइम नहीं मिला था, ना ही पावर का एहसास हुआ, बल्कि वो जॉन के फिस्ट से फिस्ट से फिस्ट टकराने के लिए अपने पंच को बढ़ा लेता है। लेकिन तभी हवा में एक बूम की आवाज आती है और एक तेज क्लिक की आवाज, और इसका मोटा हाथ सीधे जलकर राख में बदल चुका होता है और इसका सारा का सारा अग्रेशन और एंगर भी ढह गया होता है। हालांकि इसके अंदर जीने की डिजायर थी, इसीलिए वो यहाँ से भागना चाहता था, लेकिन जॉन को इसकी उम्मीद थी। उसकी आंखों में वापस से लाइट ग्लो होती है और इसके बाद जॉन दूसरे हाथ को भी तोड़ देता है। अब इसके लेफ्ट राइट दोनों हाथ यानी खाने वाला धोने वाला दोनों गायब था। जिसके बाद जॉन का तीसरा फिस्ट अटैक सीधा इसकी चेस्ट से जाकर टकराता है, जिससे इसका ब्लड और मांस ढह जाता है और एक्सट्रीम थंडर जो उसकी चेस्ट पे सील होती है वो यहाँ से भागने वाली होती है, लेकिन जॉन तुरंत ही अपने मुंह को खोलकर इसे अपने अंदर ही भर लेता है और जॉन के दोनों ही heart of thunder wild power के साथ इसे सप्रेस करने लगते हैं। हालांकि इस थंडर पावर को रियल थंडर तो नहीं माना जा सकता था, लेकिन सोर्स ऑफ थंडर का सब थंडर या पार्ट ऑफ थंडर माना जा सकता था। दूसरा मॉन्स्टर भी इसी के कारण पावरफुल था, जिसके बाद इसकी बॉडी टूट चुकी होती है और इसकी बची हुई सोल चिल्ला रही होती है। तभी जॉन के हाथ में सोल सप्रेसिंग फ्लैग आता है और वो सीधा इस सोल को उस फ्लैग के अंदर डाल देता है, क्योंकि जॉन ने अभी भी थंडर का पता नहीं लगाया था, इसीलिए जॉन इसकी सोल से पूछताछ कर सकता था ताकि पता लगाया जा सके कि यहाँ का मामला क्या था। तो चलो गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड यहीं एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि जॉन को क्या पता चलता है। मुझे लगता है क्वीन को सब कुछ पता है, लेकिन ये जॉन को बताएगी नहीं। भाई जलती है भाई जॉन की तरक्की से, देख लेना तुम। इसको लग रहा है कि जॉन स्ट्रांग हो गया ना, तो फिर वो जोयान से कुछ ले दे नहीं पाएगी। तो bye bye three family, good night, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे। टाटा।